हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class ninth exercise 2.4। Exercise 2.4 के हमने क्वेश्चन 1 2 3 कर चुके हैं। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर 4 में क्या दे रखा है आपको? फैक्टराइज। फैक्टराइज करेंगे हम twelve x square minus seven x plus one को। अब इसको फैक्टराइज करने के लिए हमारे पास क्या मेथड है, देखो हमारे पास क्या है, जो एक्स स्क्वायर है सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसका जो कोफिशिएंट है उसकी और लास्ट डिजिट की मल्टीप्लाई करेंगे। 12 की और 1 की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा, 12। क्या आया, 12। और ये हमारे पास क्या है, माइनस सेवन। तो हमें क्या ढूंढना है कि किन्हीं भी दो नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई करें 12 आ जाए और अगर उसको प्लस या माइनस करें तो हमारे पास क्या आ जाए, माइनस सेवन आ जाए। तो ऐसे कौन से दो नंबर हैं हमारे पास है, दो नंबर हमारे पास क्या क्या हो जाएंगे, 4 और 3। और दोनों को अगर हम माइनस के ले लेंगे, माइनस फोर माइनस थ्री, यहाँ भी minus four minus three, minus minus plus twelve आ जाएगा और माइनस फोर माइनस थ्री क्या आ जाएगा, माइनस सेवन। यही हमें चाहिए, प्लस का 12 और माइनस सेवन। तो इस तरह से हम क्या बनाएंगे इसके फैक्टर। क्या आया, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। सिर्फ हमने मल्टीप्लाई के लिए देखा है कि वो नंबर क्या बनेगा, लिखने के लिए हम इसको इसके साथ ही लिखेंगे, ठीक है। Twelve x square minus seven x के हमारे पास फैक्टर क्या क्या बने, माइनस फोर एक्स और minus three x plus one. अब जो हमारे पास फर्स्ट दो फैक्टर है उनमें से देखो दोनों एलिमेंट्स में से कॉमन क्या आएगा, एक तो 4 कॉमन आ गया और एक दोनों में क्या है एक्स। फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो 3 और क्या बच गया यहाँ एक्स, माइनस फोर एक्स पूरा बाहर गया तो क्या आया 1। अब इन दोनों में से कॉमन कुछ नहीं है, कुछ नहीं है तो 1 ले लेंगे। उसके बाद हमारे पास यहाँ थ्री एक्स प्लस का है, यहाँ माइनस का है, तो क्या ले लेंगे हम, माइनस वन कॉमन ले लेंगे। अंदर क्या बचेगा, थ्री एक्स माइनस वन, जो प्लस था वो माइनस हो गया, जो माइनस था वो प्लस हो गया। अब दोनों में कॉमन क्या हो गया, थ्री एक्स माइनस से वन, ये हमने दोनों में से कॉमन ले लिया, क्या बच गया, फोर एक्स माइनस वन। ये थे हमारे पास इसके फैक्टर। नेक्स्ट है two x square plus seven x plus three, two और थ्री की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा, 6 आ जाएगा। किन्हीं भी दो नंबर की मल्टीप्लाई करने से 6 आ जाए और प्लस करने से 7 आ जाए। क्या क्या है वो फैक्टर, 6 और 1, 6 मल्टीप्लाई 1 हो जाएगा और 6 प्लस 1 आ जाएगा। प्लस था इसीलिए दोनों हमने प्लस के लिए। अब क्या आ जाएगा देखो, two x square plus seven को हमने किस में ब्रेक कर लिया, 6 और 1 में। सेवन एक्स को लिखा six x plus x plus three, दोनों में से कॉमन क्या आ जाएगा, टू एक्स। यहाँ क्या बचेगा, एक्स प्लस टू थ्री जा सिक्स, तो क्या बचेगा three, plus x plus three में से कॉमन क्या ले लिया हमने, कुछ भी नहीं है तो क्या लिया वन, क्या रहेगा as it is x plus three. अब दोनों में x plus three x plus three common आ जाएगा और क्या बचेगा टू एक्स प्लस वन बचेगा हमारे पास। Next pair third six x square plus five x minus six. अब देखो इसकी और इसकी मल्टीप्लाई क्या आएगा, माइनस है ना हमारे पास, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, किन्हीं भी दो नंबर की मल्टीप्लाई माइनस थर्टी सिक्स आ जाए और प्लस फाइव आ जाए। अब देखो किन्हीं भी दो नंबर की मल्टीप्लाई नेगेटिव कब होती है, जब एक पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव होगा, एक नेगेटिव आएगा एक पॉजिटिव आएगा, तभी तो हमारे पास मल्टीप्लाई नेगेटिव आएगी। और उन प्लस फाइव है तो इट मीन्स जो प्लस के वो ज़्यादा आने चाहिए हमारे पास। देखते क्या क्या फैक्टर बनेगा, नाइन और फोर, तो हमारे पास ज़्यादा किसके हैं, प्लस के ज़्यादा हैं तो प्लस का क्या ले लेंगे नाइन, और माइनस का क्या ले लिया फोर। प्लस का हमारे पास नाइन हो जाएगा और माइनस का फोर, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर नाइन जा माइनस थर्टी सिक्स, नाइन में से फोर जाएगा फाइव, तो इसको हमने ब्रेक किया six x square plus five x को मैंने कैसे ब्रेक कर लिया nine x minus से फोर एक्स माइनस सिक्स। इन दोनों में से कॉमन क्या आएगा, थ्री के टेबल में आते हैं ना दोनों, तो थ्री आ गया और क्या आया एक्स, थ्री टू जा सिक्स, तो क्या आया टू और एक एक्स आ गया हमारे पास, प्लस थ्री थ्री जा नाइन, क्या आया थ्री माइनस। अब देखो इन दोनों में माइनस था तो माइनस कॉमन ले लिया, टू की टेबल में आता है टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, तो टू कॉमन ले लिया, टू टू जा फोर, टू एक्स या minus minus plus two three जा सिक्स, थ्री आ जाएगा। दोनों में कॉमन क्या है टू एक्स प्लस थ्री, क्या बचेगा थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है। नेक्स्ट है fourth, three x square minus x minus four. अब इसको हमने ब्रेक किया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ये क्या आया माइनस ट्वेल्व, किन्हीं भी दो नंबर की मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व आए और माइनस वन आ जाए हमारे पास, क्योंकि एक्स है कोफिशिएंट क्या है इसका वन। तो हमारे पास कैसे आ सकता है किन्हीं भी दो नंबर की मल्टीप्लाई नेगेटिव कब होगी, जब एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। एक तो हमारे पास पॉजिटिव लेना है और एक हमें नेगेटिव लेना है। उसके बाद जब नेगेटिव दे रखा है यहाँ पे तो इट मीन्स नेगेटिव के ज़्यादा है और पॉजिटिव के कम है हमारे पास। नंबर देखते हैं क्या क्या है, फोर और थ्री। कैसे देखो फोर माइनस और प्लस थ्री मल्टीप्लाई कर देंगे, plus minus minus, four three जा ट्वेल्व, माइनस का फोर हो गया प्लस का three, minus four plus three क्या आएगा माइनस वन। तो हमारे पास फैक्टर क्या है minus four x plus three x और माइनस फोर, दोनों में से कॉमन क्या आएगा एक्स कॉमन आ जाएगा, यहाँ क्या बचेगा थ्री एक्स माइनस फोर, दोनों में कॉमन क्या है कुछ भी नहीं है तो क्या लिखेंगे plus one, three x minus four.
दोनों में से थ्री एक्स माइनस फोर हमारे पास कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा? एक्स प्लस वन। ये हमारे पास क्या आ गया इसके फैक्टर्स। नेक्स्ट है Question नंबर 5, इसमें भी हमें क्या करना है? फैक्टोराइज। फैक्टराइज करेंगे हम कैसे? X cube minus two x square minus x plus two. आपको एक पॉलिनोमियल दी हुई है, अभी तक हमें कितने की दे रखी थी? Quadratic polynomial, highest degree 2 थी। अब हमारे पास क्या आ गई एक क्यूबिक पॉलिनोमियल। अगर इसकी हाईएस्ट पावर 3 है तो फैक्टर कितने होंगे हमारे पास? 3। ठीक है, इसकी हाईएस्ट पावर 2 थी, हमारे पास फैक्टर कितने हो रहे थे? 2। हाईएस्ट पावर 3 है, 3 फैक्टर होंगे, 4 है, 4 फैक्टर होंगे। अब देखो इसको कैसे करेंगे, X cube minus two x square minus x plus two, ये हमारे पास एक पी एक्स दे रखी, let P x is equal to ये पॉलिनोमियल है। Let us guess a factor of x minus one. Now putting this value in P x, हम अपने पास से कोई भी एक फैक्टर बनाएंगे। कैसे बनाएंगे कि x की जगह पे पहले हम 1 पुट करके देखते हैं, अगर 1 पुट करने से ये 0 आ जाता है तो 1 फैक्टर हो जाएगा उसका, अगर नहीं आता तो उसको छोड़ देंगे, फिर माइनस वन पुट करके देखते हैं, फिर 2 पुट करके देखते हैं, फिर माइनस टू, ऐसे पुट करके देखते हैं तो हमें उससे क्या मिल जाएगा, एक फैक्टर। कैसे देखो, हमने क्या मान लिया कि x minus one इसका एक फैक्टर है, तो 1 वैल्यू जब हम पुट करेंगे is equal to 0, 1 उधर लेके गए, x की वैल्यू क्या आई 1, 1 वैल्यू पुट करेंगे इसके अंदर, 1 cube minus two, one square minus one plus two, one आ जाएगा, minus two, minus one plus two, two से माइनस टू कैंसिल, वन से माइनस वन कैंसिल, क्या आया 0। तो हमें यहाँ से क्या मिल गया है कि x minus one क्या है इसका एक factor. So x minus one is a factor of a P x, इसलिए हमने बोल दिया कि x minus one इसका एक फैक्टर है। जब हमारे पास एक फैक्टर मिल गया उसके बाद हम क्या करेंगे, दो फैक्टर और भी फाइंड करने हैं, उनको कैसे फाइंड करेंगे देखो, ये आपको एक पॉलिनोमियल दे रखी है, इस पॉलिनोमियल को हमने ब्रेक कर लिया। कैसे, x cube minus two x square को कैसे लिख लिया, minus x square minus x square, two times लिख लिया ना हमने। माइनस एक्स को कैसे लिख लिया, plus x minus two x, two x में से अगर हम एक्स हटाएंगे तो एक्स बचेगा और वो भी किसका, माइनस का, और प्लस टू। अब इसको हमने कन्वर्ट कर लिया, दोनों में से कॉमन क्या आया हमारे पास, एक्स स्क्वेयर, यहाँ क्या बचेगा, थ्री पावर थी, टू पावर बाहर जाएगी, कितनी बचेगी, वन पावर, एक्स आ गया और यहाँ आया माइनस वन। इन दोनों में से कॉमन क्या लिया, माइनस ले लिया और एक्स ले लिया, क्या बचेगा एक्स माइनस वन। इन दोनों में कॉमन क्या माइनस टू, क्या आ जाएगा एक्स माइनस वन। सभी में x माइनस वन हमारे पास क्या हो जाएगा, कॉमन। तो क्या आया, x माइनस वन हमारे पास कॉमन आ गया और अंदर क्या बच गया factor, x square minus x minus two. ये फैक्टर तो हमने वैसे भी फाइंड कर लिया था, ये फैक्टर तो हमारे पास है पहले से। हमें फैक्टर किसका बनाना है, x square minus x minus two का। और जब सेकंड डिग्री की है तो वो हमने अभी ऊपर किया ही है कि कैसे बनाना है हमें फैक्टर। देखो ये आ गया हमारे पास factor x minus one, x square minus x minus two. इसके हमने फैक्टर बनाए, इसको एज इट इज़ रखा, इसके फैक्टर बनाए कि किन्हीं भी दो नंबर की मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा माइनस टू, और दोनों को प्लस माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा minus one. Plus minus means एक प्लस का होगा एक माइनस का होगा, तभी तो मल्टीप्लाई माइनस में है। तो इसलिए हमारे पास क्या क्या है फैक्टर, माइनस टू और plus one. X square minus two x plus x minus two, दोनों में कॉमन क्या आया एक्स, यहाँ से क्या बचेगा एक्स माइनस टू प्लस दोनों में कॉमन कुछ नहीं है, क्या ले लेंगे वन, क्या बचेगा एक्स माइनस टू। अब दोनों में कॉमन क्या आया एक्स माइनस वन पहले से है, क्या आ गया एक्स माइनस टू, क्या बचेगा एक्स प्लस वन। ये हमारे पास एक और फैक्टर बच गया। नेक्स्ट है इसी तरह से second part, p x is equal to x cube minus three x square minus nine x minus five. आपको एक पॉलिनोमियल दी हुई है x cube minus three x square minus nine x minus five. मान लिया इसका हमें एक फैक्टर तो मान के चलना है कि क्या आएगा इसका एक फैक्टर। उस फैक्टर के लिए हम क्या करेंगे इसका, देखो पहले हमने टेक के फैक्टर एक्स माइनस ए, मान लिया एक फैक्टर लेके चलना है हमें, तो उसमें कोई भी वैल्यू हो सकती है। क्या हो सकती है, एक तो वन और एक प्लस माइनस फाइव, ये दो पुट करके देखेंगे। क्यों करके देखते हैं, क्योंकि अगर वन होगा तो इन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, और फाइव है तो ये हमारे पास फाइव दे रखा है ना, प्लस में रख लेंगे माइनस में ताकि ये कैंसिल हो जाए। फिर हमारा एक्स माइनस वन पुट किया, x minus one is equal to x की वैल्यू क्या आई वन। जब हमने इसके अंदर वन पुट किया, वन का क्यूब माइनस थ्री, वन का square minus nine, one minus five, one minus three minus two और माइनस नाइन माइनस इलेवन और माइनस फाइव माइनस सिक्सटीन, ये तो ज़ीरो के इक्वल नहीं है, ज़ीरो के इक्वल नहीं है तो ये इसका फैक्टर नहीं है। उसके बाद हमने क्या पुट किया, x minus five is equal to zero put कर लिया, एक्स की वैल्यू हमने क्या पुट की five, five cube minus three into five का square minus nine into five minus five. उसके बाद <clears throat> फाइव का क्यूब क्या आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, माइनस फाइव का square twenty five, twenty five three जा सेवेंटी फाइव, माइनस नाइन फाइव जा forty five, minus five, one twenty five as it is, इन तीनों को प्लस करेंगे क्या आएगा minus one twenty five, cancel होके क्या आया ज़ीरो। तो ये हमारे पास क्या हो गया कि x minus five is the factor of P x. एक फैक्टर मिल गया x माइनस फाइव। उसके अलावा हमें ज़रूरी नहीं है कि ये फैक्टर हम फाइंड करें, ये हमारे लिए सिर्फ एक प्रैक्टिस है जिसे हमने पीछे किया है। हम इसी से तीनों के तीनों फैक्टर फाइंड कर सकते हैं। सिर्फ हमें आइडिया क्या हो जाता है कि x माइनस फाइव है तो इसको हमें ऐसे ब्रेक करना है कि x माइनस फाइव सभी में कॉमन आके एक फैक्टर बन जाएगा, इसीलिए हमने ये फाइंड करके देखा है। X cube as it is, three x square को हमने क्या कर लिया, फाइव में ब्रेक कर लिया। क्यों? क्योंकि हमारे पास फाइव बचाना है, हमें फाइव एक्स माइनस फाइव एक फैक्टर बनाना है, तो इसके लिए हमने कर दिया माइनस फाइव एक्स स्क्वेयर और प्लस का two x square, minus five plus two क्या आएगा, माइनस थ्री एक्स स्क्वेयर। फिर है नाइन एक्स, नाइन को हमने कैसे लिख लिया, टेन में से वन माइनस कर दे, minus ten x plus x और माइनस फाइव। अब देखो दोनों में कॉमन क्या आया, एक्स स्क्वेयर क्या बचेगा, एक्स माइनस फाइव। दोनों में कॉमन क्या है, प्लस टू, और इन दोनों में कॉमन क्या आया, एक्स, क्या बचेगा, एक्स माइनस फाइव। और इसमें कॉमन क्या है, कुछ भी नहीं, तो वन लिख लेंगे, एक्स माइनस फाइव। सभी में से कॉमन क्या आ गया, एक्स माइनस फाइव, अंदर क्या बचेगा, x square plus two x plus one. अब ये हमारे पास एज इट इज है, ये किसका स्क्वायर है, इसके अगर हम फैक्टर बनाएंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो क्या आएगा हमारे पास, तीन फैक्टर आ गए, एक्स माइनस फाइव, इसको टू टाइम्स लिख लेंगे, x plus one into x plus one. Next है हमारे पास third part, P x is equal to x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty. हमारे पास फैक्टर देखते हैं क्या क्या, plus one minus one plus minus two हो सकता है, क्योंकि ट्वेंटी के फैक्टर करके देख लिया ना हमने, किसके फैक्टर में क्या क्या आ सकता है, वन हो सकता है, two four five and ten, ये आएंगे इसके फैक्टर। तो इसके अकॉर्डिंग हम वन पुट करके देखेंगे, फिर टू, फिर फोर फाइव, ऐसे पुट करके देखते हैं, ठीक है। जहाँ भी ज़ीरो आ जाता वो एक हमें फैक्टर मिल जाएगा। पहले हमने क्या किया, एक्स माइनस वन, एक्स की वैल्यू वन पुट कर दी, one cube plus thirteen, one square plus thirty two into one plus twenty. जब हमने इसको किया तो क्या आया, प्लस का सिक्सटी सिक्स, ये तो ज़ीरो के इक्वल नहीं है, ज़ीरो के इक्वल नहीं है तो क्या बोल देंगे, x minus one is not a factor of a P x. उसके बाद हमने क्या पुट किया, अगेन एक्स प्लस वन, फिर हमने प्लस का वन पुट किया, प्लस वन पुट किया तो इज इक्वल टू में जब हमने इसमें प्लस वन किया तो इज इक्वल टू में गए माइनस वन आ जाएगा, फिर माइनस वन पुट करेंगे, minus one plus thirteen minus one का square plus thirty two minus one, यहाँ पे आपके पास दे रखा माइनस वन का cube, minus one cube minus one, minus one का स्क्वायर करेंगे प्लस हो जाएगा थर्टीन आ जाएगा, थर्टी टू और minus thirty two plus twenty.
थर्टीन प्लस ट्वेंटी क्या आ जाएगा, प्लस का thirty three, thirty two minus one का माइनस थर्टी थ्री कैंसिल होके क्या आया, ज़ीरो। तो हमें क्या मिल गया कि x प्लस वन क्या है, एक फैक्टर ऑफ पी एक्स। अब हमें इस पॉलिनोमियल से कैसे ब्रेक करना है कि x प्लस वन हमारे पास एक फैक्टर आ जाए। अब देखो इसको हमने एज इट इज कर दिया, एक्स क्यूब प्लस थर्टीन है, थर्टीन को हमने क्या कर दिया, ट्वेल्व और वन में कर दिया, x square plus twelve x square. Thirty two को हमने ब्रेक कर दिया ट्वेल्व और ट्वेंटी में, ट्वेल्व एक्स ट्वेंटी एक्स और प्लस क्या है ट्वेंटी, दोनों में कॉमन क्या आया एक्स स्क्वेयर, क्या बचेगा एक्स प्लस वन, प्लस दोनों में कॉमन क्या है ट्वेल्व और एक्स, क्या बचेगा एक्स प्लस वन, दोनों में कॉमन क्या आया ट्वेंटी एक्स प्लस वन, सभी में कॉमन क्या आया एक्स प्लस वन, अंदर बचेगा हमारे पास x square plus twelve x plus twenty, x plus one as it is आएगा एक्स स्क्वेयर। अब दो नंबर की मल्टीप्लाई ट्वेल्व आ जाए और सॉरी मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी आ जाए, प्लस माइनस करें ट्वेल्व आ जाए, तो हमारे पास ऐसे दो नंबर क्या है टेन और टू, टेन टू जा ट्वेंटी और ten plus two twelve, x square twelve को हमने लिख लिया ten x plus two x plus twenty, x plus one as it is, दोनों में कॉमन क्या आया एक्स और अंदर क्या हो गया एक्स प्लस से टेन, प्लस दोनों में कॉमन क्या है टू एक्स प्लस से टेन आ जाएगा। अब दोनों में कॉमन क्या आया एक्स प्लस टेन, अंदर क्या बचेगा एक्स और प्लस का टू, ये हमारे पास तीन इसके फैक्टर आ गए। नेक्स्ट है let P x is equal to two y cube plus y square minus two y minus one, ये हमें दे रखा है। Let a factor x minus a, मान लिया हमने एक फैक्टर है क्योंकि वन है तो वन का फैक्टर क्या होगा प्लस माइनस होता है, तो प्लस माइनस वन पुट करके देखते हैं। For x minus one is equal to zero, x की वैल्यू क्या आई वन, फिर हमने इसके अंदर वन अप्लाई किया तो हमारे पास इज इक्वल टू में क्या आया ज़ीरो, तो क्या बोल देंगे एक्स माइनस वन क्या है एक फैक्टर ऑफ पी एक्स। उसके बाद हम अप्लाई करते हैं two y cube plus y square minus two y minus one, two y cube, अब इसको हमने ब्रेक किया किसमें कि एक्स माइनस वन हमारे पास एक फैक्टर आ जाए, इसको हमने ब्रेक कर लिया two y cube as it is, y square को हमने क्या लिखा माइनस टू वाई स्क्वेयर और प्लस से थ्री वाई स्क्वेयर, थ्री में से टू माइनस करेंगे क्या आएगा वन आ जाएगा, तो ये एज इट इज प्लस है, इसको हमने ब्रेक कर लिया टू वाई को माइनस थ्री वाई प्लस से वाई और माइनस वन, दोनों में कॉमन क्या आया टू और वाई स्क्वेयर, क्या बचेगा वाई माइनस वन प्लस दोनों में कॉमन क्या है थ्री और वाई, वाई माइनस वन और इन दोनों में कॉमन क्या है वन, क्या आ जाएगा वाई माइनस वन। अब हमारे पास फैक्टर क्या आ गए, ये हमारे पास फैक्टर आ गए y minus one into two y square plus three y plus one. Y minus one एक फैक्टर हो गया, इसको हम ब्रेक करेंगे, टू वन जा टू, किन्हीं भी दो नंबर्स की मल्टीप्लाई टू आ जाए, दोनों को प्लस करे थ्री आ जाए, क्या होगा टू और वन, क्योंकि टू वन जा टू और टू प्लस वन थ्री, तो हमने ब्रेक किया two y square plus two y plus y plus one, दोनों में कॉमन क्या आ जाएगा टू वाई, क्या बचेगा वाई प्लस वन, इसमें कॉमन कुछ भी नहीं है, क्या लेंगे वन, क्या आ जाएगा y plus one, y minus one, इनमें वाई प्लस वन कॉमन है और क्या बच गया टू वाई प्लस वन। ये हमारे पास क्या आ गए इसके तीनों फैक्टर। ये थी हमारी एक्सरसाइज 2.4। लास्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास question number 5, most important question है, ठीक है। Okay, thank you.